Hello everyone, welcome to Pratibha's Home and Kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ matar masrum ki sabzi. ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में और इसे बनाना बहुत ही आसान है। बहुत ही आसान तरीके से मैं इसे बनाना बताऊंगी, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। matar masrum ki sabzi बनाने के लिए हमें चाहिए मशरूम। तो ये मैंने यहाँ पे 1/2kg मशरूम लिया है। तो सबसे पहले हम मशरूम को अच्छी तरीके से साफ़ कर लेंगे, क्योंकि इसमें मिट्टी लगी हुई होती है। मशरूम को साफ़ करने के लिए हम गर्म पानी का यूज करेंगे। तो हमने इसमें गर्म पानी डाल लिया है। अब हम इसे 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट बाद हम इस तरीके से हाथों से रगड़ रगड़ कर इसे अच्छे तरीके से साफ़ कर लेंगे। सभी मशरूम को हमें इसी तरीके से हाथ से रगड़ रगड़ कर साफ़ कर लेना है। सभी मशरूम को साफ़ करने के बाद इसे हम एक दो बार और साफ़ पानी से अच्छे तरीके से धो लेंगे। ये देखिए कितनी गंदगी निकली है पानी में मशरूम को धोने के बाद। तो आप जब भी मशरूम को फर्स्ट बार वॉश करें तो गर्म पानी का ही यूज करें। अब हम इसे एक दो बार और साफ़ पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे। मशरूम को अच्छे से साफ़ करने के बाद इसे हम कट करके रख लेंगे। आपको जैसे पीसेस पसंद हो, छोटे बड़े, आप उस तरीके से काट लें। मशरूम के आगे साइड का ये जो भाग होता है इसे हम थोड़ा सा काट कर हटा देंगे। इसके बाद हम इसके पीसेस कर लेंगे। आपको छोटे पीसेस पसंद हो तो छोटे पीसेस कर लें, या फिर आप इसके बड़े पीसेस भी रख सकते हैं। मुझे छोटे पीसेस पसंद हैं तो मैं छोटे पीसेस कर रही हूँ इसके। इसी तरीके से हम सारे मशरूम को कट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे मशरूम को कट करके रखा हुआ है। साथ ही मैंने लिया है 1/2kg मटर। यहाँ पे मैंने 2 चम्मच अदरक लहसुन और मिर्च का पेस्ट लिया है। 2 मीडियम साइज़ का प्याज है बारीक कटा हुआ। 2 देसी टमाटर हैं, इनका भी मैंने पीसकर पेस्ट बना लिया है। और 2 मीडियम साइज़ का प्याज है, इसका भी मैंने पेस्ट बना लिया है। अब हम गैस पे एक कढ़ाई गर्म करेंगे और उसमें 2 चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें मशरूम डालेंगे और मशरूम को थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे। एक स्पून की सहायता से हम इसे चला लेंगे। थोड़ी थोड़ी देर पे हमें इसे चलाते रहना है ताकि ये चिपके नहीं। मशरूम के साथ ही हमें इसमें थोड़ा सा हल्दी ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे आधा छोटा चम्मच हल्दी डाला है। अब हम मशरूम को 5 से 7 मिनट तक हाई फ्लेम पे इस तरीके से चलाते हुए फ्राई करेंगे। मशरूम को इस तरीके से फ्राई करते वक्त हल्का सा पानी रिलीज होता है, तो हमें हाई फ्लेम पे ही इसे फ्राई करना है। तो ये मशरूम हमारा फ्राई हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट पे निकाल लेते हैं।
अब उसी कढ़ाई में हम दो चम्मच और सरसों का तेल डालेंगे। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। इसके बाद आधा चम्मच जीरा डाल लेंगे। जीरा के साथ ही हम इसमें डालेंगे दो से तीन तेज़पत्ता, दो सूखी लाल मिर्च तोड़कर डाल देंगे। अब जीरे को हम हल्का सा ब्राउन होने तक पकने देंगे। इसके बाद हमने जो प्याज कट के रखा हुआ था उसे डाल लेंगे। अब प्याज को हमें स्पून की सहायता से चलाते हुए तब तक फ्राई करना है जब तक इसका हल्का सा कलर चेंज ना हो जाए। जब प्याज का कलर हल्का सा चेंज दिखने लगे तो हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट जो हमने बनाया था उसे डाल लेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद एक से दो मिनट तक हम फ्राई करेंगे। इसके बाद हम इसमें प्याज का पेस्ट डाल लेंगे। मिला लेंगे अच्छे से पेस्ट को। थोड़ी देर के लिए हम प्याज के पेस्ट को भी भून लेंगे। इसके बाद इसमें हल्दी डाल लेंगे। तो एक चम्मच मैंने haldi powder डाला है। एक चम्मच हम धनिया पाउडर डाल लेंगे। आधा चम्मच हम kali mirch और जीरे का पाउडर डालेंगे। अब मिला लेंगे सभी को अच्छे से। मसालों को अच्छे से मिलाने के बाद हम इसमें टमाटर का पेस्ट डाल लेंगे। तो ये मैंने टमाटर का जो पेस्ट बना के रखा था, इसे डाल लिया है। मिला लेंगे हम सभी मसालों को अच्छे से। इसके बाद हम गैस का फ्लेम मीडियम रखते हुए इन मसालों को दो से तीन मिनट तक चलाते हुए भून लेंगे। दो से तीन मिनट भूनने के बाद इस तरीके से हल्का सा जब मसाला भून जाए तो हम इसमें मटर डाल लेंगे। अब मटर के साथ हमें मसालों को तब तक भूनना है जब तक कि इनमें से तेल रिलीज ना होने लगे। मटर और मसालों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम एक लहसुन का गांठ डालेंगे। इसे आप बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, इसे फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है। अब इस तरीके से हमें चलाते हुए मटर और मसालों को तब तक भूनना है जब तक कि मसाले अच्छे तरीके से भून ना जाए। मसालों को भूनते समय हम गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इस तरीके से स्पून से लगातार चलाते हुए मसालों को हम भून लेंगे। मसाले जब अच्छे से भून जाएं तो हम इसमें फ्राई किया हुआ मशरूम डाल लेंगे। मशरूम के साथ ही हम इसमें नमक डाल लेंगे स्वाद अनुसार। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच नमक डाला है। मिला लेंगे अच्छे से। अब मशरूम के साथ हम एक मिनट के लिए मसालों को और भून लेंगे। लगातार चलाते रहेंगे ताकि मसाले जले नहीं।
एक मिनट तक मसालों को भूनने के बाद हम इसमें पानी डाल लेंगे। पानी डालने के बाद एक बार अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद हम इसे एक प्लेट की सहायता से ढक देंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और मटर और मशरूम को सॉफ्ट होने तक पकने देंगे। बीच बीच में हम चेक करते रहेंगे। तो ये सब्ज़ी हमारी तैयार हो चुकी है। मटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और मशरूम भी। तो इसी समय हम इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। इसके साथ ही हम डाल लेंगे कटी हुई धनिया पत्ती। धनिया पत्ती डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक प्लेट से ढक देंगे। आपको सब्ज़ी तुरंत सर्व करनी हो तो आप एक मिनट के लिए सब्ज़ी को और पकने दें और नहीं तो आप ढक्कन लगाने के बाद गैस को ऑफ़ कर दें। तो ये तैयार है हमारी लाजवाब matar masrum ki sabzi. आप एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही टेस्टी लगती है।
यदि मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक और शेयर ज़रूर करें और प्लीज़ कमेंट करके बताएँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।